Moto G thirty four five G, Vivo T two X five G, इन दोनों का आज कंपैरिजन करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम प्राइस की बात करें तो ये बारह हज़ार को देखने को मिलेगा, आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। और ये जो है वो सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ ये तेरह हज़ार को आता है, यानी बारह ट्रिपल नाइन। तो मोटोरोला से एक हज़ार ज़्यादा इसका प्राइस है। सो दोनों का फाइंड आउट करते हैं कि क्या क्या चीज़ें कितना डिफरेंट देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हम बैक पैनल और डिजाइन की बात करें तो दोनों के अंदर बैक पैनल में प्लास्टिक देखने को मिलता है और दोनों के अंदर यहाँ पर मैट फिनिश मिलता है, तो इजीली आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट का निशान देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, मोटोरोला में एक एडवांटेज मिलता है कि इसके अंदर एक ग्रीन कलर का जो आता है वो वीगन लेदर के साथ आता है, तो उसके साथ आप जा करके और भी ज़्यादा अपना एक्सपीरियंस बढ़ा सकते हैं, क्योंकि एक लेदर का जो फिनिश होता है उसको एक हैंड में होल्ड करना एक अच्छा प्रीमियम सा फील देता है। तो ये दोनों में फर्क है। बाकी ऐसे फ्रेम की बात करें तो फ्रेम दोनों के अंदर प्लास्टिक है और दोनों के अंदर फ्रेम सेम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर नीचे की ओर दोनों के अंदर 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का जैक देखने को मिलता है, साथ में माइक मिलता है, टाइप सी पोर्ट मिलता है और एक स्पीकर मिलता है। और ऊपर केवल दोनों के अंदर नॉइज कैंसलेशन माइक देखने को मिलता है। तो एक चीज फर्क देखने को मिलता है कि वही मोटोरोला के अंदर डबल स्पीकर के साथ साथ यहाँ पर आपको डोल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने को मिलता है और वीवो में आपको यहाँ पर सिंगल स्पीकर देखने को मिलता है। तो ये थोड़ा सा फर्क है और ये अच्छा खासा फील होता है। अगर आप म्यूजिक वगैरह सुनते हैं तो ज़्यादा लाउडनेस आपको मोटोरोला में अंदर देखने को मिलेगा और ज़्यादा डिटेल आपको जो साउंड होता है वो मोटोरोला के अंदर फील आएगा, क्योंकि इसके अंदर डोल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है। तो यहाँ पर साउंड क्वालिटी में तो बेटर यहाँ पर निकल के आता है मोटोरोला, बाकी ऐसे कोई फर्क नहीं है डिजाइन वगैरह में। सो अब बात करते हैं डिस्प्ले की। तो सबसे पहले मोटोरोला की बात करें तो इसके अंदर 6.5 इंच का आपको एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, 120 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ। तो ये थोड़ा सा एक ऐसा पैनल है कि आपको फुल एच डी नहीं मिलता है, सिर्फ एच डी जो कि 720 यहाँ पर रेजोल्यूशन होता है। तो वीवो की बात करें तो वीवो के अंदर आपको मिलता है 6.58 इंच का आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है। सो इसके अंदर कहीं पर भी ऐसे हमको कोई फास्ट रिफ्रेश रेट का मेंशन नहीं मिला। फ्लिपकार्ट पर भी देखा, इसका ऑफिशियल वेबसाइट पर भी देखा, तो वैसे कहीं पर भी मेंशन नहीं था कि इसके अंदर कौन सा पैनल है फास्ट रिफ्रेश रेट। तो अगर हम माने तो यहाँ पर 90 हर्ट्ज हम अप्रोक्स लेकर के यहाँ पर चल रहे हैं। तो दोनों के अंदर देखें तो डिस्प्ले में सिर्फ इतना फर्क है कि ये फुल एच डी प्लस आता है और ये आपको एच डी प्लस आता है, लेकिन दोनों के अंदर फर्क ये है कि ये एक वाटर नॉच डिस्प्ले के साथ आता है और ये पंच होल डिस्प्ले के साथ आता है। तो ऐसे अगर आप देखते हैं तो बेजल्स वगैरह आपको यहाँ पर सिमेट्रिकल मिलता है, लेकिन चीन वगैरह थोड़ा सा दोनों के अंदर ज्यादा है। तो ऐसे आप देख सकते हैं बेजल में वैसे कोई ज्यादा यहाँ पर डिफरेंट नहीं है, लेकिन हाँ पंच होल है तो ये थोड़ा सा ज़्यादा बेटर देखने को मिलता है मोटोरोला। लेकिन यहाँ पर क्या है कि ये फुल एच डी प्लस होने की वजह से थोड़ा सा बेटर यहाँ पर निकल के आता है रेजुलेशन में मोटोरोला से। और अगर आप वीडियोस देखते हैं तो इसमें भी अच्छा खासा फील होता है कि यहाँ पर वीवो के अंदर डिस्प्ले जो है वो अच्छी दी गई है। साइड बाय साइड देखते हैं तो आपको अच्छे तरीके से फर्क पता चल जाएगा, लेकिन अगर ऐसे आप देख रहे हैं अलग अलग तो ऐसे ज़्यादा आपको अंदाज़ा नहीं लगेगा। लेकिन हाँ, आप दोनों के अंदर जब देखते हैं display, better colour better detail है आपको यहाँ पर वीवो के अंदर देखने को मिलता है। दोनों के अलग अलग एडवांटेज मिलता है। आपको मोटोरोला के अंदर फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है और इसके अंदर फास्ट रिफ्रेश रेट नहीं है, और वहीं पर ये फुल एचडी मिलता है और ये नॉन फुल एचडी है, सिर्फ एचडी प्लस है। तो ये थोड़ा सा फर्क देखने को मिलता है डिस्प्ले में, तो ये आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। सो अब बात करते हैं दोनों के परफॉर्मेंस के, जो कि ज्यादातर कंफ्यूजन परफॉर्मेंस में भी रहता है कि बेटर कौन देखने को मिलता है, क्योंकि ये एक हज़ार ज्यादा देखने को मिलता है और ये एक हज़ार कम मिलता है। तो इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन का पावरफुल प्रोसेसर यहाँ पर सिक्स नाइन फाइव प्रोसेसर मिलता है, जो कि इस बजट में एक अच्छा प्रोसेसर माना जाता है, जो कि सिक्स नैनोमीटर पर यहाँ पर टेक्नोलॉजी पर है। तो वीवो की बात करें तो मीडियाटेक की तरफ से आता है सिक्स जीरो टू जीरो प्रोसेसर, जो कि यहाँ पर सेवन नैनोमीटर पर है। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये थोड़ी सी ज्यादा पावर एफिशिएंट है, क्योंकि यहाँ पर सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर है और ये आपको सेवन नैनोमीटर पर है। और ये अच्छा खासा आपको यूआई के अंदर भी फील होता है। अगर हम ऐप ओपनिंग की बात करें तो बहुत सारे सिनेरियो में यहाँ पर मोटोरोला बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत ही जल्दी यहाँ पर ओपन कर देता है एप्लीकेशन, वही थोड़ा सा यहाँ पर वीवो लेट करता है। लेकिन वहीं पर बीजीएमआई में जब किया तो उसमें ज्यादा फर्क देखने को मिलेगा। बहुत ही जल्दी मोटोरोला एप्लीकेशन को अच्छे तरीके से ओपन कर लिया था, लेकिन इसमें बहुत ही लेट मिला। तो ये आपको फर्क देखने को मिलता है। आप अगर इसे यूआई में भी चलाते हैं तो वो आपको दिख जाएगा। साथ में आपको एनिमेशन वीवो के अंदर देखने को नहीं मिलता है। अब कुछ लोगों का होता है कि ये एनिमेशन कहाँ पर देखें, तो जैसे साइड बाय साइड देखें, जहां पर एप्लीकेशन ऑन हो रहा है क्लोज करने के बाद वहीं पर वो डायरेक्ट एनिमेशन के जरिए क्लोज हो रहा है, और ये आपको वीवो के अंदर मिसिंग देखने को मिलेगा। तो ये थोड़ी सी चीज है। तो एनिमेशन जो है वो एक्सपीरियंस को और भी बढ़ा देता है। जब आप एप्लीकेशन को यूज करते हैं, ओपन करते हैं, क्लोज करते हैं, तो उसमें आपको बेटर देखने को मिलता है मोटोरोला, और वहीं पर मिसिंग है। तो ऐसे अगर आप देख रहे हैं प्रोसेसर वाइज तो आपको बेटर निकल के आता है मोटोरोला, क्योंकि एप्लीकेशन को फास्ट यहाँ पर ओपन कर पाता है। और साथ में इसके अंदर एट जीबी रैम मिलता है और एक हज़ार प्राइस भी कम है, तो इस हिसाब से आपको यहाँ पर बैकग्राउंड में ऐप अच्छे तरीके से ये रख पाएगा। तो दोनों के अंदर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट मिलता है, तो ऐसे आपको कोई फर्क देखने को नहीं मिलता है, दोनों अच्छे तरीके से अनलॉक हो जाते हैं। सो अब बात करते हैं इन दोनों की कैमरा, जो कि कैमरे में भी बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन आता है और ऐसे ऑन पेपर समझ में नहीं आता है, क्योंकि दोनों के अंदर 50 मेगापिक्सल का कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो दोनों के अंदर फर्क अच्छे तरीके से समझ नहीं आता है। बहुत बार हमको फोटोज लेना पड़ा और इसमें बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज हुआ। तो कहीं कहीं ऐसा है कि दोनों सिमेट्रिकल यहाँ पर रिजल्ट लेकर के आते हैं, दोनों के अंदर आपको सेम फोटो लगता है कि एक ही फोटो है, लेकिन कहीं कहीं पर आपको यहाँ पर वार्म ज्यादा कर देता है ये वीवो, और इसके अंदर बहुत ही ज्यादा कलर कर देता है। इसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि फिल्टर लगा करके लिया हुआ है।
मेरे भी लेने के बाद बहुत ही कंफ्यूजन था कि कहीं फिल्टर नहीं है, बार बार मैंने चेक किया, बिना फिल्टर के ऐसा कलर निकल के आ रहा है। और ये मोटोरोला के अंदर थोड़ा सा ठीक ठाक यहाँ पर नेचुरल टाइप का कलर देखने को मिलता है। हालांकि ये भी नेचुरल नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पर सैचुरेटेड है, लेकिन आपको इसके सामने यहाँ पर नेचुरल लगता है। तो डिटेलिंग में वीवो अच्छा निकल के आता है, वहीं पर थोड़ा सा सॉफ्ट टाइप का यहाँ पर रहता है मोटोरोला का फोटो, और वही वीवो का आपको थोड़ा सा यहाँ पर शार्प रहता है, जिसकी वजह से डिटेल वगैरह अच्छे तरीके से देख पाएंगे। और दोनों के अंदर ब्लर जो है वो ठीक ठाक एज डिटेक्टिंग करता है, लेकिन एज डिटेक्ट करने में थोड़ा सा मोटोरोला अच्छा है। और कहीं कहीं ऐसा आया था कि पोर्ट्रेट में लेने के बावजूद भी ये फोन ब्लर नहीं कर रहा था, तो ये बग देखने को मिला इसके अंदर। और ये 2023 में फ़ोन है, तो अगर अब तक फिक्स कर दिया होता है वीवो, लेकिन अभी तक फिक्स नहीं हुआ है, तो नहीं उम्मीद लगता है कि ये फिक्स करेगा। तो अगर आप पोर्ट्रेट लेते हैं तो आपको वहाँ पर कंसिस्टेंस ब्लर नहीं कर पाता है, कभी-कभी यहाँ पर छोड़ भी देता है। तो ये चीज़ बग देखने को मिली। अगर हम सेल्फी कैमरे की बात करें तो मोटोरोला के अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा और वही वीवो के अंदर आपको 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा। सो दोनों के अंदर फर्क अच्छे तरीके से दिख जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे भी यहाँ पर हाफ मेगापिक्सल मिलता है इसके अंदर 8 मेगापिक्सल, और इसके अंदर आपको डिटेल वाइज अच्छा देखने को मिलता है, तो ज़्यादा इससे फर्क भी देखने को नहीं मिलता है। सो ओवरऑल अगर फोटोज की बात करें तो अगर आपको डिटेल साइड चाहिए वो आपको वीवो के अंदर देखने को मिलेगा, लेकिन ओवरऑल अगर आपको फोटोज चाहिए जो कि कलर एक्यूरेसी आपको सारी चीज़ बैलेंस चाहिए, थोड़ा सा सॉफ्ट टाइप रहता है, लेकिन फोटोज कंसिस्टेंस निकालता है मोटोरोला। सो अब वीडियोस की बात करते हैं तो वीडियोस में दोनों के अंदर आपको ten eighty P, thirty F S, sixty F S का सपोर्ट देखने को मिलता है। लेकिन अगर वीडियोस हम देखें तो दोनों के अंदर अच्छे वीडियोस है। थोड़ा सा क्या है कि वाइड रहता है वीवो का जो वीडियोस निकालते हैं, और वही थोड़ा सा यहाँ पर क्रॉप करके वीडियोस निकालता है मोटोरोला। लेकिन इसके अंदर क्या है कि आपको मोटोरोला के अंदर ई I S का सपोर्ट मिलता है, जिसकी वजह से वीडियोस जो है वो स्टेबलाइज निकल के आता है, जो कि बहुत ही अच्छा दिखता है। और वही वीवो के अंदर बहुत ही शेकी वीडियो निकल के आते हैं। तो वैसे आपको अगर डिटेल भी रहेगा शेकी वीडियो में तो वो वीडियो अच्छी नहीं लगती है। तो ऐसे आपको ई I S की वजह से इसके अंदर स्टेबलाइजेशन अच्छे तरीके से मिल जाता है, जिसकी वजह से वीडियोस जो है वो बहुत ही अच्छी लगने लगती है। तो वैसे अगर हम वीडियोस में बताएं तो वो मोटोरोला का अच्छा है, क्योंकि स्टेबलाइजेशन बहुत ही जरूरी है। सेल्फी कैमरे में भी आपको यहाँ पर वीडियोस में ई I S का सपोर्ट मिलता है मोटोरोला में, और वीवो के अंदर देखने को नहीं मिलता है। तो ऐसे आप अगर वीडियोस के हिसाब से देख रहे हैं तो आपको मोटोरोला अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर डिटेल वगैरह सारी चीज़ें अच्छी मिलती है, साथ में आपको ई I S का सपोर्ट मिलता है, तो स्टेबलाइज वीडियोस निकलती है। सो अब बात करते हैं इसकी बैटरी एंड चार्जर की। तो दोनों के अंदर 5000 एम एच की बैटरी मिलती है, 5000 एम एच की, और दोनों के अंदर आपको 18 वाट का चार्जर सपोर्ट करता है, और इसके अंदर आपको 20 वाट का चार्जर मिलता है, और दोनों चार्जिंग सपोर्ट 18 वाट का करता है। तो दोनों ऐसे आपको डेढ़ घंटे से दो घंटे के बीच में आराम से चार्ज हो जाएगा। सात से आठ घंटा डे टू डे यूजेस में आपको निकल के आ जाता है। अगर ऐसे हेवी यूज करते हैं तो पाँच घंटे से छः घंटा, यानी छः घंटा आराम से दे जाएगा ये हेवी यूज में भी।
तो ऐसे अगर आप नॉर्मल यूज करते हैं फ़ोन तो आपको बैटरी से कोई भी इश्यूज निकल के नहीं आएंगे। सो दोनों के सारी चीज़ हम बात कर चुके हैं कि क्या क्या चीज़ें फ़र्क देखने को मिलती है, तो इस हिसाब से आप भी डिसीजन ले सकते हैं कि आपके हिसाब से इन दोनों में से फ़ोन कौन बेस्ट निकल के आता है। सो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगी तो जरूर से कर दीजिएगा लाइक एंड चैनल पर नए होंगे तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।